क्या कम्पिल एक महाभारतकालीन शहर है? इस पर मैं पहले ही एक डाक्यूमेंट्री बना चुका हूँ। मेरा विश्वास है महाभारत साहित्यिक कहानी मात्र नहीं है, वरन यह एक वास्तविक ऐतिहासिक घटना हो सकती है। ऐसा नहीं है कि साक्ष्य प्राप्त करने के प्रयास नहीं किए गए। सर कनिंघम ने खुदाई शुरू की। उनके प्रयास से कम्पिल, संकिसा व अहिच्छेत्र को महाभारतकालीन माना गया, लेकिन आगे पुख्ता साक्ष्य प्राप्त करने के अतिरिक्त प्रयास नहीं किए गए। इंदिरापुरम आकर बसने के बाद सोचा हस्तिनापुर के बारे में कुछ जानने की कोशिश की जाए। महाभारत में हस्तिनापुर को कौरवों के कुरु साम्राज्य की राजधानी के रूप में चित्रित किया गया है। महाभारत की कई घटनाएं हस्तिनापुर शहर में हुई थीं। हस्तिनापुर में पहली खुदाई 1950 के दशक की शुरुआत में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के महानिदेशक बी बी लाल द्वारा की गई थी। हालांकि इस उत्खनन का मुख्य उद्देश्य स्वयं लाल ने पेंटेड ग्रेवेयर की स्तरीकृत स्थिति का निर्धारण किया था। लाल ने में चित्रित ग्रेवेयर की उपस्थिति को आर्यों के साथ जोड़ने का प्रयास किया। सन 2022 में एक बार फिर खुदाई हुई। इससे प्राप्त परिणाम बड़े रोचक निकले, लेकिन जो कुछ भी प्राप्त हुआ वह मुख्यतः मौर्य वंश से संबंधित है। हस्तिनापुर में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण में धूसर मृदभांड, हड्डी, कोयला, राख व चौड़ी दीवारें मिली हैं। वहीं पांडव टीला पर उत्खनन में मिल रही मिट्टी रेत की परतें। पांडव टीला पर सर्वाधिक ऊंचाई वाले स्थान पर ट्रेंच लगाकर उत्खनन किया जा रहा है। यहाँ अधिकतर मौर्य काल व मध्यकाल के अवशेष प्राप्त हुए हैं। गहराई पर मिट्टी की परत का रंग बदलता दिखा। इससे प्रतीत होता है कि यह क्षेत्र कई बार बाढ़ की विभीषिका से गुजरा है। कई स्थानों पर स्पष्ट चौड़ी दीवारें निकली हैं। एएसआई को विश्वास है कि उत्खनन में कुछ ऐसे अवशेष जरूर मिलेंगे जो हस्तिनापुर की प्राचीनता को प्रमाणित करेंगे। कई स्थानों पर विभिन्न प्रकार के मृदभांड, टूटे मटके, हड्डियां, कोयला आदि मिले हैं। इन वस्तुओं के साथ साथ मिट्टी के सैंपल भी संरक्षित किए जा रहे हैं। जांच के बाद ही मिट्टी व अवशेषों की प्राचीनता का पता चलेगा। महाभारत विभिन्न कालों में घटित घटनाओं का एक मिश्रित सत्य ग्रंथ भी हो सकता है। इसीलिए शायद हमें अभी महाभारत काल का निश्चित अनुमान नहीं हो पा रहा। अतः हमें केवल टारगेट खोजबीन न कर विभिन्न स्थलों से आंकड़े एकत्रित करने चाहिए। प्राप्त जानकारी से एकीकृत अध्ययन करने से निश्चय ही अपेक्षित निष्कर्ष निकाले जा सकते हैं। तब हो सकता है हम महाभारत के अस्तित्व को सिद्ध कर पाएं।